Hello friends, welcome to MS Maths. So in this video we are going to discuss about Lissajous figure. So Lissajous figure क्या होते हैं, इनका यूज हम क्यों करते हैं और इन फिगर को कैसे बनाया जाता है वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इससे पहले जो हमारे प्रीवियस वीडियोस हैं जिनमें हमने Lissajous figure के लिए जो जो हमने जो डेरिवेशंस किए थे उन डेरिवेशन को आप देखें ताकि आपका ये जो कंसेप्ट है वो पूरा क्लियर हो जाए। और हम यहाँ पे विजुअलाइज फॉर्म में हम यहाँ पे समझेंगे कि जो Lissajous figure होता है वो कैसे होता है। तो in this video we are going to discuss about for frequency ratio one ratio one. It means अगर कोई जो सिंपल हार्मोनिक मोशन है, कोई दो ऑस्किलेट कर रहे हैं हार्मोनिक मोशन, वो अगर म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है यानी कि एक दूसरे के लंबवत हैं, तो उस टाइम पे उनकी सेम Frequency होने पर उनमें जो फेज है वो जीरो डिग्री होगा, तो उसका जो रिजल्टेंट मोशन होगा वो रिजल्टेंट मोशन वो कौन सा पाथ यहाँ पे मतलब कौन सा पाथ क्रिएट करेगा, उसका हम नोटेशन कैसे करेंगे, तो वो हम यहाँ पे सीखते हैं कि उसको हम बना कैसे सकते हैं with the help of Lissajous figure. उनको हम Lissajous figure कहते हैं। हमने रफली उन वीडियो में देखा था, बट आज हम यहाँ पे एकदम जो कह सकते हैं एकदम पूरा फॉर्मेट में देखेंगे इन Frequency रेशियोज को देखते हुए। सो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पे फॉर Frequency जो रेशियो है one ratio one at phi is equal to zero degree. Phi is equal to zero degree means उनमें जो कलांतर है, फेज डिफरेंस है, that is zero degree. Okay, इनमें जो फेज डिफरेंस है वो जीरो नहीं, सॉरी फेज डिफरेंस नहीं है, it means दोनों एक ही डायरेक्शन में। सो, यहां से हम क्या करते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे देखें आपके इस टाइप से ये आपके पास में सर्किल होगा और ये वाई एक्सिस हो जाएगी और ये एक्स एक्सिस हो जाएगी। इसी टाइप से हम नीचे और क्या करेंगे, एक सर्किल ड्रॉ करेंगे, वो सर्किल भी होगा, उसको भी हमें क्या करना है, X axis and X axis and Y axis पे ऐसे हमने रखा है इनको। यहाँ पे क्या करना है आपको, जो Frequency ratio one ratio one है, it means यहाँ पे क्या है कि जो इसका जो इक्वल Frequency है, तो हम क्या करेंगे दोनों को equal part, it means equal eight part में हम इनको डिवाइड करेंगे। तो यहां से हम एट पार्ट में इसको डिवाइड कर रहे हैं, हम जीरो से स्टार्ट करेंगे, यहां से हम इसको स्टार्ट करेंगे। ओके, यहां पे आप देखें इस, इसमें हम यहां से स्टार्ट करेंगे तो जीरो जाएगा जीरो, और फिर यहां पे इसका एक पार्ट और करेंगे that is one and two three four five six seven and eight. It means हमने इसको एट डिफरेंट पार्ट में हमने इसको हम कह सकते हैं डिवाइड किया है इस टाइप से। फिर हम इनका प्रोजेक्शन लेंगे और उस प्रोजेक्शन से जो फिगर हमारा बनेगा उसको हम यहाँ पे देखेंगे। सिमिलरली हम क्या करते हैं कि इस वाले जो डायग्राम है इसको भी हम एट एट पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। उस जैसा हमने जो इस वाले फिगर को हमने एट पार्ट में डिवाइड किया वैसा हम इसको भी कर लेते हैं। इट मीन्स ये इस टाइप से हमारा एट पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। ओके, अब एट पार्ट में डिवाइड होने के बाद में हम क्या करते हैं कि इन दोनों जो सर्किल्स है इनका हम प्रोजेक्शन लेते हैं। इट मीन्स प्रोजेक्शन का मीनिंग हो जाएगा उसका हम छाया चित्र ले रहे हैं, शेडो अगर हम लेते हैं तो इन सब नंबर्स के अगर हम शेडो एक हम कह सकते हैं एक पर्दे पे या फिर हम एक जगह पे हम ऐसा मतलब टू डी में कंसीडर कर रहे हैं तो उनका हम प्रोजेक्शन लेते हैं किसी अदर सरफेस पे, तो वो प्रोजेक्शन इस टाइप से होगा। जैसे मैं जीरो की बात करता हूं तो जीरो का प्रोजेक्शन मेरा यहाँ पे इस लाइन की फॉर्म में आ रहा है। ओके, फिर हम क्या करते हैं, इधर से जीरो का ले रहे हैं तो इस, इस तरफ से भी क्या लेंगे, इस सर्किल का भी जीरो से हम इसका प्रोजेक्शन लेंगे। तो ये दोनों कहाँ पे एक दूसरे को कट कर रहा है, इंटरसेक्शन कहाँ हो रहा है, तो वहां पे हम एक पॉइंट को डिनोट कर लेंगे। सिमिलरली आगे से आगे जब हम यहाँ से वन के लिए बात कर रहे हैं तो इधर सेवन भी है, तो यहाँ से भी क्या हो जाएगा, वन और सेवन की जो लाइन है उसके लिए भी हम यहाँ पे पॉइंट को नोट कर लेंगे। सिमिलरली टू और सिक्स के लिए आप देख सकते हैं जो पार्ट नंबर टू एंड सिक्स है, और इधर भी देख सकते हैं पार्ट नंबर टू एंड सिक्स का हमने यहाँ पे नोटेशन किया है। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एंड फाइव का, और इधर से भी क्या हो जाएगा, थ्री एंड फाइव का जो नोटेशन हो गया हमने इस टाइप से किया। लास्ट कौन है यहाँ पे, फोर है, तो फोर के लिए भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे नोटेशन करेंगे, और इधर से भी क्या करेंगे, फोर के लिए नोटेशन करेंगे। अब आपके पास में जो जो कोऑर्डिनेट्स आए हैं, जिनका जिनका इंटरेक्ट जो आप कह सकते हैं इंटरसेक्शन हो रहा है, उन इंटरसेक्शन पॉइंट्स, उन कोऑर्डिनेट्स को अगर आप मिलाते हैं तो आपके पास में एक स्ट्रेट लाइन बनती है। It means it is the Lissajous figure for frequency ratio one ratio one at कलांतर एट फेज डिफरेंस जीरो डिग्री। उनका फेज डिफरेंस कितना है आप यहाँ पे देख सकते हैं, फेज डिफरेंस है उनमें जीरो डिग्री। नेक्स्ट हम बात करते हैं फेज डिफरेंस अगर पाई बाई टू हो जाए यानी नाइंटी डिग्री हो जाए तो उस टाइम पे क्या करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं for frequency ratio pi by two और 90 degree, sorry frequency ratio one ratio one and phase जो है उसका कलांतर वो क्या हो जाएगा पाई बाई टू और 90 डिग्री। तो सिमिलरली सिंपली वही काम हमको करना है, हमको यहाँ पे दो सर्किल लेना है, उनको क्या करना है कि, अ, एट डिफरेंट पार्ट में डिवाइड करना है। अब एट डिफरेंट पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, जैसा कि अगर आपको बताऊं कि अभी जो हमने Frequency ratio लिया था उसमें हमने यहाँ पे इस जगह से जीरो को स्टार्ट किया था, यहाँ पे हमने वन रखा था, यहाँ पे टू रखा था, बट यहाँ पे अब क्या करना है अपने को, अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि उसमें 90 डिग्री का फेज डिफरेंस डाल रहे हैं। अब इसका 90 डिग्री क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ना, जो हमारे इनिशियल जो हमने जो फर्स्ट डायग्राम में पढ़ा था उसमें हमने जीरो को यहाँ से स्टार्ट किया था, बट अब हम क्या कर रहे हैं उसमें 90 डिग्री यानी कि पाई बाई टू हम उसमें फेज डिफरेंस ऐड कर रहे हैं, तो हमारा जीरो अब यहाँ से स्टार्ट होगा। ओके, तो हम यहाँ से जीरो को स्टार्ट करते हैं, तो आप देख सकते हैं this is zero, this is अब, अ, यहाँ पे हो जाएगा वन, फिर यहाँ पे हो जाएगा टू, फिर यहाँ पे हो जाएगा थ्री। इस टाइप से हम इसको एट डिफरेंट पार्ट में वापस देख सकते हैं, अ, उसमें ये डिवाइड हो जाता है। बट यहाँ पे ध्यान रखें कि जो फेज डिफरेंस है that is pi by two और 90 डिग्री। अब क्या करेंगे, इस वाले डायग्राम में हम बिल्कुल भी चेंज नहीं करेंगे, यहाँ पे जैसा ये है वैसा का वैसा हम इसको रखेंगे। तो हम क्या करते हैं, इसी को एट डिफरेंट टाइप्स में, एट डिफरेंट पार्ट में हम इसको भी डिवाइड कर लेते हैं। तो जब इसको डिवाइड करते हैं तो ये सिमिलरली सेम एज जो हमारा जो जो फर्स्ट हमने डायग्राम देखा था उसके तरह इसको क्या करना है, डिवाइड करना है। फिर हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, जीरो का जो प्रोजेक्शन ले रहे हैं, यहाँ से अगर आप देखेंगे कि जीरो का जो प्रोजेक्शन ले रहे हैं, इधर से भी जीरो का प्रोजेक्शन, इधर से जीरो का प्रोजेक्शन, इधर से जीरो का प्रोजेक्शन आप देख सकते हैं एक ही जगह पे डिनोट हो रहा है। फिर यहाँ से देखें फोर का प्रोजेक्शन और इधर से फोर का प्रोजेक्शन, और हम यहाँ पे दो पॉइंट से इनको जहां पे इनका इंटर, जो इंटरसेक्शन होता है वहां पे हमने इनको पॉइंट से डिनोट कर दिया है। अब हम क्या करते हैं, इधर से वन का प्रोजेक्शन लेते हैं, फिर यहाँ से ये वन का और सेवन का प्रोजेक्शन हो गया। फिर ये देख सकते हैं लाइन कहाँ से आ रही है, थ्री से, तो हमने यहाँ पे वन एंड थ्री के जो इंटरसेक्शन पॉइंट है उनको भी हमने यहाँ पे डिनोट कर दिया। फिर हमने टू का प्रोजेक्शन लिया और इधर से भी हम क्या करते हैं, टू का प्रोजेक्शन लेते हैं जो कि यहाँ पे इंटरसेक्ट होता है, और हमने यहाँ पे एक पॉइंट को डिनोट कर लिया। फिर हम यहाँ से फाइव और सेवन का प्रोजेक्शन लेते हैं, तो फाइव वाली जो टर्म है और इधर से आप देखें ये रहा फाइव, और ये वाली जो लाइन है यहाँ से आप देख सकते हैं जहां पे मेरा कर्सर है, ये लाइन क्या कर रही है, यहाँ पे इसको इंटरसेक्ट कर रही है। इट मींस क्या होगा, यहाँ पे ये इसको इंटरसेक्ट करेगा और हमने यहाँ पे पॉइंट को डिनोट कर दिया। फिर हम यहाँ से सिक्स की बात करते हैं, इधर से ये पॉइंट रहा सिक्स, इसकी लाइन जो है वो ये है, यहाँ पे हमने इसको यहाँ पे डिनोट किया। तो ये जो आपके पास में पार्टिकल का जो पाथ होगा वो कैसा होगा, इलिप्टिकल पाथ होगा। ओके, तो इलिप्टिकल पाथ यानी कि यहाँ पे आपके जो पास जो Lissajous figure बनेगा दैट इज इलिप्स, दीर्घवृत्त की फॉर्म में, इलिप्स की फॉर्म में आपके पास में Lissajous figure बनेगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं फॉर फेज डिफरेंस पाई। अब आपके पास में जो फेज डिफरेंस है वो पाई है for frequency ratio one ratio one, same frequency है, उनका जो, जो फेज डिफरेंस है, कलांतर है, दैट इज 180 डिग्री या पाई जिसको हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे भी क्या करना है आपको, उन्हें, अ, सेम है जैसा आप सेम जो फर्स्ट में करते आ रहे हैं, तो क्या करना है, सर्किल ड्रॉ करना और मैं एक्सिस इस टाइप से लिखना। बट आप ध्यान रखें यहाँ पे कि हमने जो फर्स्ट कंसीडर किया था उसमें हमने जीरो को रखा था यहाँ पे, सेकंड हमने कंसीडर किया था जिसमें हमने पाई बाई टू का फेज डिफरेंस लिया था, उस टाइम पे हमने क्या किया था, pi by two phase difference में हमने जीरो को स्टार्ट किया था यहां से। अब अगर मैं और क्या करूं, यहां से पाई बाई टू ऐड करता हूं, इट मींस यहां से कितना हो जाएगा, पाई हो जाएगा, या फिर हम अगर, मतलब इस इस तरफ के डायरेक्शन से बात करते हैं तो ये वाला क्या हो जाएगा, यहाँ पे पाई फेज डिफरेंस होगा ना, ये, ये जो है इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, इसलिए हम ये नहीं लेंगे। यहाँ से अगर मैं स्टार्ट करता हूँ तो इसके लिए ये क्या हो जाएगा, पाई फेज डिफरेंस हो जाएगा। तो पाई फेज डिफरेंस के लिए क्या करते हैं, हम आगे इसको स्टार्ट करते हैं। तो जीरो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस पोजीशन से हम यहाँ पे जीरो को स्टार्ट करेंगे। तो आप देखें जीरो वन टू इस टाइप से आगे से आगे चलता रहेगा। और इसी को सिमिलरली यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एट डिफरेंट पार्ट में डिवाइड करेंगे। सेकंड जो सर्किल है उसमें चेंज बिल्कुल नहीं करना है। फर्स्ट सर्किल में आपको क्या करना है, zero pi by two pi इस टाइप से आपको उसमें फेज, जो फेज एंगल है वो लगाना है। बाकी सेकंड जो सर्किल है उसमें फेज एंगल बिल्कुल भी यूज नहीं करना आपको। सिमिलरली जैसा आप जो फर्स्ट केस है उसमें करते हैं वैसा का वैसा आपको सेकंड केस में भी करना है। ओके, अब यहां से हम प्रोजेक्शन ले रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देखें ये जीरो का प्रोजेक्शन है, इधर से ये जीरो का प्रोजेक्शन हो जाएगा, तो यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, इट मींस यहाँ पे हम एक पॉइंट डिनोट कर देंगे। सिमिलरली इधर से ये वन और सेवन का हो रहा है, तो यहां से भी क्या हो जाएगा, वन और सेवन का हो जाएगा, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, पॉइंट डिनोट कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे इधर से हम सिक्स और टू का ले रहे हैं, इधर से भी ये क्या हो जाएगा, सिक्स और टू का प्रोजेक्शन होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका इंटरसेक्शन पॉइंट ले लेंगे। फिर हम यहाँ से ये जो फाइव और थ्री है इनका इंटरसेक्शन ले रहे हैं, इधर से भी फाइव और थ्री का प्रोजेक्शन है, यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, तो यहाँ पे हमने पॉइंट डिनोट किया। लास्ट में जो है वो फोर आ जाता है, इधर से भी फोर का जो फोर्थ पार्ट है उसका हमने यहाँ पे प्रोजेक्शन लिया। और ये क्या बन रही है आपके पास में, एक स्ट्रेट लाइन बन रही है। बट ये जो स्ट्रेट लाइन बन रही है ये आप देख सकते हैं कि जो आपकी जो फर्स्ट स्ट्रेट लाइन है उससे क्या है, माइनस में है। यानी कि अगर मैं बात करता हूं यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है दैट इज माइनस ए मैं यहाँ पे कंसिडर करूंगा। और ये वाली जो डिस्टेंस है ये तो क्या हो जाएगी, बी ही होगी खैर। लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि अगर आपको मैं बताऊं यहाँ पे कि जो हमारा फर्स्ट केस था उस फर्स्ट केस में क्या था हमारे पास में कि फर्स्ट केस में हमने जीरो को यहां से स्टार्ट किया था तो हमारे पास में लाइन इस टाइप से आ रहे थे। इट मींस इसकी क्या आ रही थी, एकदम उल्टी लाइन आ रही थी इस टाइप से। सेकंड केस में हमको क्या मिल रहा था, एक इलिप्स मिल रहा था। और थर्ड केस में क्या मिल रहा है हमको, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन मिल रही है। इट मींस जीरो का हमने क्या किया, एकदम उल्टा कर दिया, यानी कि हमने पाई यूज किया यहाँ पे। जीरो का हमने एकदम कह सकते हैं अपोजिट लिया, पाई लिया, उसका जो फेज है वो एकदम अपोजिट हो जाता है जीरो से पाई। इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है, लाइन जो हमको पहले इस कंडीशन की मिल रही थी वो अब इस टाइप की मिल रही है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। सो आई होप आपको ये जो Lissajous figure है इनका कंसेप्ट समझ में आया होगा। तो अब हम बात करते हैं Lissajous figure जो है वो यूज कहाँ पे होता है। सो बेसिकली Lissajous figure का यूज हम Frequency फाइंड करने के लिए करते हैं। Frequency मीनिंग यहाँ पे आप अगर आपको कोई अननोन Frequency फाइंड करनी है वो हम किसी एक अदर वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कोई जो अननोन Frequency है वो अगर आपको फाइंड करनी है तो उसके लिए Lissajous figure का यूज हम करते हैं। और यहाँ पे हमने देखा कि Lissajous figure कैसे बनते हैं और इनको एकदम पूरा विजुअलाइज फॉर्म में देखा कि Lissajous figure कैसे बनता है। आई होप आपको ये जो पूरा कंसेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths. अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि यहाँ पे Bsc के लिए आपको सारे कंप्लीट कोर्सेज जो हैं वो यहाँ पे मिलेंगे। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths.